फाइनली महिंदरा एक्ष्वी सेवन डवो लोग को इंडिया में अन्वील कर दिया गया है जिसको महिंदरा के लवर्स को बेसबरी से इंतजार था जब कमपनी ने इसके फीचर पताए तो लोग काफी हैरान रह गया है क्योंकि कई सारे ऐसे फीचर हैं जो कि सेग्मेंट में पहली बार दे रही है कमपनी या फिर सेग्मेंट में सबसे बहतर है फीचर के बारे में तो हम बाद में बात करेंगे लेकिन हम उससे पहले बात करेंगे इसके प्राइस की जोकि सब को एक तगड़ा जटका दे गया है चाहे वो कॉम्प्टीटर्स हो या फिर कस्टमर को कस इसे कैसे इतने प्राइस दिये जा सकते हैं XVV 7W को दो सीरीज और पाच वेरियंट में अभी अन्वील किया गये है जिसमें MX सीरीज है और एडरनौक सीरीज है MX सीरीज में टोटल दो वेरियंट सा जाते हैं MX गैसोलीन जिसका शुरुआती प्राइस है 11,99,000 रुपए जो कि यही सबसे बड़ा प्राइस वो सौकिंग हो जाता है वहीं MX डीजल का प्राइस आ जाता है 12,49,000 रुपए इसके बाद एडरनौक सीरीज आ जाती है जिसमें टोटल तीन वेरियंट मिल जाते हैं AX-3 गैसोलीन जिसका स्टार्टिंग प्राइस आ जाता है 13,99,000 वहीं इसमें AX-5 गैसोलीन मिल जाता है जिसका स्टार्टिंग प्राइस हो जाता है 14,99,000 बाकि अभी वेरियंट्स के कंपणी ने प्राइस अन्वील नहीं किये हैं जो की फ्यूचर में बहुत जल करेगी AX-4 वी 7 डबलो मैनवल और आटोमेटिक दोनों में ही उपलब्ध होगा जो की 5 और 7 सीटर कैपसिटी के साथ में आएगा अगर आपको All-Wheel Drive X-4 चाहिए तो वो भी आप ले सकते हैं यानि एक बहतर पावर के साथ में भी ये उपलब्ध होगी X-4 वी 7 डबलो में दो तरह के इंजन दिये गए है टर्बो चार्ज, M-Hawk, डिजल इंजन वहीं दूसरा इंजन इसमें दिया गए है टर्बो चार्ज, M-Stallion, गैसोलीन जो की पावर प्रड्यूस करता है 200 PS की जो की अपने सेग्मेंट में सबसे पावरफुल कार को बनाता है वहीं टॉर्क मिल जाता है 380 NM का अब बात करते हैं इसके फीचर्स की तो यहां मैं सबसे पहले बात करता हूँ M-Series के फीचर्स की इसके M-X variant में वहीं अगर आप इसके टॉप मॉडल पर जाते हैं यानि एडरोनॉक्स AX7 में जाते हैं तो वहां पर 6 वे पावर सीट मेमरी मिल जाती है लैदर स्टेरिंग और लैदर गियर मिल जाते हैं लैदर की सीट भी मिल जाती है 18 इंच के diamond cut alloy wheel दिये गया है dual zone climate control, smart clean zone driver और advanced driver assist system भी दिया गया है इसके अलामा यहाँ पर side airbags भी देखने को मिल जाते हैं 60 connected feature भी दिये गया है wireless android auto भी दिया गया है इस तरह के कई सारे features इसमें दिये गया है अगर मैं stereo की बात करूँ तो इसमें नया logo आ चुका है front पर chrome finished grill देखने को मिल जाती है और काफी cuts देखने को मिल जाते हैं front पर LED lights दी गई है जो की काफी ज्यादा sharp है बाकी बहुत जल्द हम इसका detail video भी अपने channel पर लेकर आएंगे आएंगे झाल झाल